Welcome, स्वागत है आप सबका आपके यूट्यूब चैनल में स्टे विथ मी में। और इस वीडियो में जो अभी रेलवे में तत्काल वैकेंसी आई 35,000 वैकेंसी जो एनटीपीसी के लिए आ रखी, इसका हम syllabus देखेंगे बड़े ही इत्मीनान से, बड़े ही आराम से और बड़े ही अच्छे ढंग से, ठीक है। और अगर आप प्रथम बार चैनल विजिट कर रहे हो तो आपको चैनल सब्सक्राइब करना आपका परमो धर्म बनता है। सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन का बटन हिट कर लो ताकि आपको समय रहते चीज़ें पता चल जाएँ, ठीक है। बाकी बातें हम कभी और करेंगे, अभी हम काम की बात करते हैं। काम की बात कुछ ऐसी है कि बच्चों देखो, ये वैकेंसी जो आई थी इसमें करीब करीब 35,000 के आसपास पोस्ट थी। अब syllabus हम देखेंगे, इसके लिए मैं करीब करीब 3 वीडियो बना चुका हूँ। पहला वीडियो मैंने इसकी डिटेल्स के लिए बनाए थे कि कौन कौन बच्चे अप्लाई कर पाएंगे, क्या एजुकेशन चाहिए, क्या उम्र चाहिए, ईच एंड एवरीथिंग स्टेप सारा का सारा हमने देख लिया। फिर हमने दूसरे वीडियो में इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन अलग से वीडियो बनाया और एक तीसरा वीडियो मैंने बनाया है, वो वीडियो है इसकी जो है ना RRB wise vacancy, किस RRB में कितनी पोस्ट है, किस RRB में कितनी वैकेंसी, इसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है। तो आप जाके तीनों वीडियो देख सकते हैं। और ये इस सीरीज का चौथा वीडियो NTPC के ऊपर, और ये अंतिम वीडियो भी होगा, ठीक है। इसके बाद मैंने सारी चीज़ें कवर कर चुका हूँ और वीडियो बनाने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। और हाँ, सारी चीज़ें देखने के लिए आप sarkarisyllabus.com पर जा सकते हैं। तो देखेंगे सबसे पहले पोस्ट जो आपकी आई थी, टोटल 13 पोस्टों में वैकेंसी थी। कितने पोस्टों पे? 13 पोस्टों पे। तो हम देखेंगे, देखो CBT 1 है जो syllabus भी बताऊंगा मैं, पहले सारणी में देख लो, सारणी से अच्छे समझ में आता है। तो जो CBT 1 है ये सबके लिए कॉमन है, इसका स्टैंडर्ड सबके लिए सेम होगा, चाहे आप स्टेशन मास्टर के लिए दो, चाहे आप गुड्स गार्ड के लिए दो, चाहे आप जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए दो, ठीक है। तो मतलब जो आपका फर्स्ट CBT होगा ये सबके लिए बराबर डिफिकल्टी के लेवल का होगा, सबके लिए बराबर होगा और सबको कंपलसरी होगा, सबको देना पड़ेगा, ठीक है। चाहे आप किसी भी पोस्ट हो, चाहे आप जूनियर कम इसके लिए हो, चाहे ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए हो, चाहे गुड्स गार्ड्स के लिए हो, और चाहे इसे आप चाहे स्टेशन मास्टर के लिए हो, चाहे आप किसी और के लिए हो, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब हम देखेंगे जो इसका CBT 2 होगा, सेकेंड स्टेज का CBT होगा। अब यहाँ पर बदलाव हो जाएगा। बदलाव क्या हो जाएगा, जो आपका जो है ना यहाँ तक की पोस्ट है, ये जिनका पे लेवल 2 है, पे लेवल से मतलब क्या है, जो आपको पेमेंट मिलेगी उसका पे लेवल 2, ठीक है। तो इस पे लेवल में आपका क्या होगा कि आपको समान पेपर मिलेगा, मतलब आपको तनख्वाह भी बराबर मिलने वाली है, तो आपका जो है ना एग्जाम पेपर जो डिफिकल्टी लेवल होगा वो भी बराबर ही होगा, ठीक है। तो ये बात हो गई। तो इसमें क्या होगा कि कॉमन फॉर सबके लिए कॉमन होगा, इन जिनका पे लेवल 2 है तो सबका पेपर डिफिकल्टी लेवल इन सबका बराबर होगा CBT में, जो सेकेंड स्टेज वाला होने वाला है, ठीक है। अब देखो जिनका पे लेवल 3 है और जिनका 4 है, इनके लिए दोनों के लिए अलग अलग होगा। आपके लिए CBT अलग स्टैंडर्ड का होगा, थोड़ा ज़्यादा स्टैंडर्ड होगा, थोड़ा ज़्यादा डिफिकल्टी होगी, और आपके लिए भी अलग CBT level का होगा, ठीक है। अब जिनके पे लेवल 5 है वो पोस्ट कौन कौन सी है, गुड्स गार्ड की होगी, senior commercial cum ticket clerk की होगी, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की होगी, और जो है जूनियर अकाउंट की होगी, और सीनियर टाइम कीपर की होगी। इन सब के लिए एक कॉमन पेपर होगा, डिफिकल्टी लेवल सबके लिए बराबर होगा CBT 2 में। अब आगे देखेंगे हम थोड़ा सा, अब जिनका पे लेवल 6 है इनकी पेमेंट करीब करीब 55,000 रुपये पर महीने की आपकी होने वाली है। तो इसमें क्या है कि आपके लिए एक अलग से पेपर होगा, सबसे ज़्यादा डिफिकल्टी लेवल आपका ही होगा, ठीक है, जो कमर्शियल अप्रेंटिसशिप और स्टेशन मास्टर के लिए है, ठीक है। तो ये बात हो गई CBT के लिए। अब हम बात कर लेते हैं आपके जो है ना, इसके बाद स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। मेडिकल के बाद में हम बातें करेंगे और जो हमने पहला वीडियो बनाया उसमें मेडिकल की बात करी, आप जाके वहाँ देख सकते हैं, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इसके ट्रेड टेस्ट का हो या स्किल टेस्ट का हो या जो भी आप कहना चाहो वो कहो, ठीक है। तो स्किल टेस्ट आपके लिए थोड़ा अलग लेवल का है। जो स्टेशन मास्टर के बच्चे हैं इनके लिए होगा कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, इसे कहते हैं CBAT। क्या कहते हैं? CBAT। ये थोड़ा स्पेशल होता है, अगर आप कमेंट करते हैं तो इस स्पेशल के बारे में हम अलग से बताएंगे, ठीक है। तो आपके लिए ये होगा कंप्यूटर एप्टीट्यूड देखा जाता है। स्टेशन मास्टर को भाई बहुत सारी चीज़ें हैंडल करनी पड़ती है। रेलवे स्टेशन है उसका वो मास्टर है, मतलब कौन सी ट्रेन आएगी, कहाँ से निकालना है, मतलब कि इंटेलिजेंस उसके अंदर बहुत होनी चाहिए, ठीक है। ट्रैफिक होता है आजकल, देखो दिल्ली वाला रूट जो जाता है इटावा दिल्ली वाला, इतना ट्रैफिक है, अगर स्टेशन मास्टर सही नहीं तो ट्रेनें जो है ना होल्डअप पर बनी रहेंगी, लेट हो जाएगा, बहुत बवाल हो जाएगा। तो इसलिए जो है ना स्टेशन मास्टर से एक पोस्ट और है, ट्रैफिक वाला जो पोस्ट है, मैं आपको ये देखिए, जो ट्रैफिक असिस्टेंट है इसके पास भी बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये ट्रैफिक डील करेगा मोस्टली, तो आपके लिए एक स्पेशल से टेस्ट होगा कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट। ये ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए और स्टेशन मास्टर के लिए दोनों के लिए कॉमन है, ठीक है। और बाकी बच्चों को ये ट्रैफिक ये वाला कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट नहीं देना है। अब बाकी बच्चों की बात कर लेते हैं, आपका स्किल टेस्ट में क्या देना है। अब देखो जितनी ये टाइपिस्ट वाली क्लर्क वाली पोस्टें हैं तो आप सबको देना पड़ेगा एक typing test, typing skill test, आपको टाइपिंग वाला टेस्ट देना पड़ेगा, कंप्यूटर पे बैठ के टाइपिंग वाला टेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बात इसकी हो गई। आपको भी देना पड़ेगा, जूनियर टाइम कीपर को भी देना पड़ेगा, लेकिन ये जो ट्रेन क्लर्क है इनके लिए कोई आपका स्किल टेस्ट नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। और आपके लिए जो कमर्शियल, ये मैं इसको हाईलाइट करूँगा, जो कमर्शियल कम टिकट क्लर्क हैं आपको भी कोई स्किल टेस्ट नहीं देना, और ट्रेन क्लर्क को भी आपको भी कोई स्किल टेस्ट नहीं देना। जिसको मैं हरे रंग से कर रहा हूं उन्हें स्किल टेस्ट नहीं देना है। गुड्स गार्ड के लिए कोई स्किल टेस्ट नहीं देना है आपको। Senior commercial cum ticket clerk के लिए भी कोई आपको स्किल टेस्ट नहीं देना है। इसके बाद कमर्शियल अप्रेंटिसशिप के लिए जो बच्चे अप्लाई करेंगे उन्हें भी कोई आपको स्किल टेस्ट नहीं देना है। तो जितने मैंने हरे रंग से किए इनको स्किल टेस्ट नहीं देना है। और बाकी अब मैं आपको यहाँ बता दूं, आपको भी सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए आपको स्किल टेस्ट देना है, आपको भी स्किल टेस्ट देना है, आपकी भी टाइपिंग इसमें जज की जाएगी। ये बहुत मोटी मोटी मैंने बात देखी। अब आपको syllabus पे लेके चलते हैं, डिटेल syllabus पे, कि आपको जो CBT 1 होगा, CBT 2 होगा, इसमें क्या क्या चीज़ें पूछी जाएंगी, कैसा इसका आपका रहने वाला है, ठीक है। तो चलो अब हम आपको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो बात आती है वो आती है स्टेज फर्स्ट की CBT की, ठीक है। तो ये देखो स्टेज फर्स्ट आपका कंप्यूटर बेस्ड CBT है। तो ये सब के लिए common for all notified for this, मतलब कि सारी पोस्टों के लिए बराबर है सबके लिए, ठीक है। आपका टोटल 90 मिनट का टाइम मिलेगा। जनरल अवेयरनेस से 40 क्वेश्चन, गणित से 30 क्वेश्चन, जनरल इंटेलिजेंस से 30 क्वेश्चन, टोटल आपके 100 क्वेश्चन हो गए, ठीक है। अब अगर यहीं आप फिजिकली हैंडीकैप कैटेगरी में आते हो तो आपको 120 मिनट मिलेंगे। ध्यान रखिएगा आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। तो आपके लिए 120 मिनट मिलेंगे। और आपको विद स्क्राइब, मतलब कि अगर आप लेखक भी रखते हो अपना, जैसे कई बच्चे फिजिकली हैंडी उनके हाथ से काम नहीं करता, तो जो है ना वो एक अपना राइटर रखते हैं, स्क्राइब जिसे बोलते हो, आप रखते हो तो आपको 120 मिनट का टाइम ऐसे करके मिलने वाला है, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब हम यहाँ आपको इंपॉर्टेंट बात बता दें कि इसमें निगेटिव मार्किंग 1/3, सबसे ज़्यादा निगेटिव मार्किंग रेलवे में होती है, बाकी हर जगह 1/4 की होती है, 0.25 की, लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा निगेटिव मार्किंग होती है, 1/3 की यहाँ निगेटिव मार्किंग है ये वाली, ठीक है। तो ध्यान रहे, बस जो आए वही करना, चक्कर मत पड़ना ज़्यादा, जितना आए उतना कर दिया तो आप सक्सेसफुल हो गए, ठीक है। There will be negative marking of 1/3 number की, ध्यान रहे, ये चीज़ मैंने आपको यहाँ पर बता दी, ठीक है। अब आपका ये CBT 1 हो गया, ठीक है। CBT 1 होने के बाद आपका होगा CBT। जो बच्चे इसमें शॉर्ट लिस्ट कर जाएंगे, जो इसमें क्वालिफाई हो जाएंगे, ये लोग एक क्राइटेरिया डिसाइड करें कि इतने बच्चे जो है ना सेलेक्ट हो गए, फिर वो सेकेंड 2 के लिए जाएंगे, सेकेंड स्टेज CBT के लिए जाएंगे। तो उसमें क्या होगा मैं आपको आगे बताता हूँ। पहले आप यहाँ देख सकते हैं कि गणित में आपके क्या आएगा, number system, decimals, LCM, HCF, geometry, simple, ये सारी चीज़ें। और जनरल इंटेलिजेंस आपके रीजनिंग से आएगा, ठीक है। Venn diagram, puzzle, data sequence, coding decoding वगैरह, ग्राफ्स वगैरह, इन सब चीज़ें पूछी जाएंगी। और जनरल अवेयरनेस से आप देख सकते हैं एक अच्छा चीज़ें पूछी जाने वाली, काफ़ी इसका syllabus है, ठीक है। करंट इवेंट्स आपका पूछा जाएगा, लाइफ साइंस अब तो CBSE level से, ठीक है। और games and sports, arts, media, ठीक है, फ्रीडम स्ट्रगल, ठीक है, जनरल साइंस, ये सब चीज़ें, space and nuclear programme India, UN के बारे में, ठीक है, कंप्यूटर एप्लीकेशन के बारे में, कंप्यूटर नॉलेज, इंडियन इकोनॉमी के बारे में, ठीक है। तो जो है ना, और इसका flora and fauna of India, important government and public sector under of India, PSUs वगैरह के बारे में अच्छी चीज़ें इसमें पूछी जाएंगी, ठीक है। तो ये इसकी बात हो गई। अब आपने CBT 1 दे दिया, इसका मैंने syllabus आपको बता दिया। ध्यान रहे बच्चों, आप सेकेंड स्टेज तभी दे पाओगे, ठीक है, मिनिमम आपको 40% नंबर जनरल वालों के लेके आने हैं, और जो है ना EWS मतलब इकोनॉमी वीकर सेक्शन वाले बच्चों उनको भी 40%, OBC के लिए 30%, SC के लिए 30%, ST के लिए 25%, ठीक है, और 2% नंबर लेके आने फिजिकली हैंडीकैप्ड वाले बच्चों के लिए। तो ये बात हो गई बच्चों की, इतने नंबर जब मिनिमम लेके आओगे तब आप मेरिट लिस्ट में शामिल होगे, तब आप जो है ना दे पाओगे, आप इम्तहान दे पाओगे CBT 2 का। तो मिनिमम इतने परसेंट मार्क्स चाहिए, मैंने आपको बता दिया। अब हम बात करेंगे सेकेंड स्टेज वाले के लिए। सेकेंड स्टेज के लिए देखो बच्चों, सबके लिए डिफिकल्टी लेवल अलग अलग है। जो जिसकी पे लेवल, जिसका तनख्वाह कम है, मैं पे लेवल से बता रहा हूँ क्योंकि इन्होंने पे लेवल से ही सबको डिफिकल्टी लेवल दिया है। अगर आपकी पे लेवल 2 है तो आपको जो है ज़्यादा पेमेंट में नहीं मिलेगी, आपका एग्जाम भी ज़्यादा कठिन नहीं होगा। सीधी सीधी मोटी बात बता रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि मान लो IAS ज़्यादा पेमेंट पाता है सबसे ज़्यादा, तो उसका पेपर भी आपने देखा सुना होगा कितना टफ होता है। तो इसी हिसाब से यहाँ भी आप अंदाज़ा लगा लिए कि यहाँ से 2 से 6 लेवल तक का जिनकी पे लेवल 2 से, पे लेवल मतलब तनख्वाह जिनकी 2 से पे लेवल है और 6 तक जाएगा, तो उसी हिसाब से आप ये स्टेशन मास्टर वाली पोस्ट है और ये आपकी नॉर्मल क्लर्क वाली पोस्ट है, ठीक है। तो उसी हिसाब से आपका धीरे धीरे बढ़ता जाएगा डिफिकल्टी लेवल आपका, ठीक है। अब हम बात बता दें आपको syllabus की, तो इसमें syllabus देख लीजिए, टोटल आपका 90 मिनट का होने वाला है, ठीक है। तो ये 90 मिनट का आपका होने वाला है एग्जाम ड्यूरेशन आपकी, और जो है नंबर ऑफ क्वेश्चन, एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। जनरल अवेयरनेस के आपके 50 क्वेश्चन होंगे, गणित के 35 क्वेश्चन होंगे, जनरल रीजनिंग के 35 क्वेश्चन, टोटल क्वेश्चन आपके 120 होंगे। गलत किया तो 1/3 नंबर काट दिए जाएंगे, ये मैं आपको पहले ही बता दूँ, ये सेकेंड स्टेज की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप थोड़ा syllabus भी देखना चाहें तो यहाँ पर syllabus देख सकते हैं। इन्होंने जो है ना कुछ खास बदलाव नहीं है, बस इसमें थोड़ा क्या होगा बच्चों कि आपके जो ना डिफिकल्टी लेवल बढ़ जाएगा, बाकी पैटर्न वही रहेगा आपका, ठीक है। इसमें भी आपको मिनिमम 40% जनरल वालों को, ऐसे ही 40% इकोनॉमी वीकर सेक्शन को, 30% OBC वालों को लेके आना, तब आप सेकेंड स्टेज की मेरिट में शामिल हो पाओगे, तब जो है ना आप इसके बाद जो है ना स्किल टेस्ट दे पाओगे, ठीक है। तो <clears throat> मैंने आपको बताया कि दो पोस्टें इनमें ऐसी हैं जिनमें आपको देना पड़ेगा कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट। एक तो कौन से ट्रैफिक असिस्टेंट था और आपके स्टेशन मास्टर थे, तो इन दो बच्चों को, इन जो बच्चे इसके लिए अप्लाई करेंगे उनके लिए ये एग्जाम देना पड़ेगा। ये थोड़ा अलग एग्जाम है, अलग किस्म का एग्जाम है, इसमें आपकी इंटेलिजेंस चेक की जाएगी और इसमें आपको मिनिमम 42 मार्क्स लेके आने पड़ेंगे, ठीक है। अगर आप इतने नंबर नहीं ले पाएँ तो जो है ना आपको यहाँ से वापस भेज देंगे, आपका फर्स्ट स्टेज सेकेंड स्टेज किसी काम का नहीं रहेगा, ठीक है। ये IQ level mostly ये लोग चेक करते हैं, ठीक है। तो ये बात इसकी होगी। और बाकी लोगों को मैं बता ही चुका हूँ किसको आपको स्किल टेस्ट देना है, किसको नहीं देना है। अब देख लो जिसे टाइपिंग और टाइपिंग स्किल टेस्ट देना है उसके लिए कैसे क्या चीज़ें, कितने वर्ड पर मिनट की आपकी टाइपिंग होनी चाहिए। तो देखो, the candidate should able to type 30 word per minute in English and 25 word per minute in Hindi on personal computer only without editing tools and special check facility. बात समझ गए बच्चों कि आपको जो है ना 30 वर्ड पर मिनट की अंग्रेजी की टाइपिंग और 25 वर्ड पर मिनट की हिंदी की टाइपिंग आपके पर्सनल कंप्यूटर में आपको करा के देखी जाए कि भैया ये टाइप कर ले रहा है कि नहीं टाइप कर ले रहा है। और स्किल टाइपिंग टेस्ट किसे देना है मैं आपको पहले सारणी बना के बता चुका हूँ, ठीक है। तो मोस्टली चीज़ें बच्चों हमने डिस्कस कर ली हैं, ठीक है। इसके बाद फाइनल आपका होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो आपका सेकेंड स्टेज और CBT वगैरह दे दोगे, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और वहीं आपका मेडिकल होगा। मेडिकल के बारे में हम पहले वीडियो में चर्चा कर चुके हैं, कुछ खास मेडिकल की रिक्वायरमेंट इनकी है नहीं, अगर आप फिजिकली फिट हैं तो बस आप इसके मेडिकल में पास हो जाएंगे। फिर बाद में लास्ट में आपके जो है ना जो CBT first हुई है और CBT 2 हुई है, इसके आपका जो है ना नॉर्मलाइज किए जाएंगे। नॉर्मलाइजेशन के बाद आपका रिजल्ट आउट होगा। अगर आप कमेंट करते कि नॉर्मलाइजेशन ये कैसे क्या होता है दुनियादारी, तो मैं ये आपको समझा सकता हूँ। थोड़ा गणितीय फार्मूला है, हम गणित लगाई गई और हम कभी एक ज़माने में गणित के उस्ताद हुआ करते थे, अब भले ही नहीं, वो बात अलग की है।
तो ये बात हो गई। तो मोस्टली चीज़ें बच्चों हमने syllabus का ही वीडियो बनाया है, syllabus में हम सारी चीज़ें कवर कर चुके हैं। और एक चीज़ और बताऊं, आपको कहाँ पर जाना है, सरकारी syllabus, sarkarisyllabus.com, वहाँ पर मैंने इससे भी जिससे मैंने अच्छे से बताया है, मैंने वहाँ पर अच्छे से बड़ी शुद्ध भाषा में लिख के रखा है, पॉइंट टू पॉइंट जो ज़रूरी बातें बस वहीं लिखी हैं। मैं नीचे इसका लिंक भी दे दूंगा, वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो 1-2 घंटे में आपको ये सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाएंगी sarkarisyllabus.com पर, आप वहाँ पर जाकर विजिट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही रखेंगे, हम आपसे मिलेंगे किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक पर। तब तक के लिए वंदे मातरम।